हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं खुशहाल सिंह और आप देख रहे हैं कैन लर्निंग पॉइंट। ये वीडियो ब्रिज कोर्स से संबंधित है। ये वीडियो का पार्ट 101 है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे वीडियो 100 हो चुके हैं ब्रिज कोर्स के। यहाँ पर फोर्थ पेपर के बारे में बात करेंगे, जिसका कोड है 524। इसका एग्ज़ाम होने वाला है और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखेंगे, जो कि परीक्षा में आने वाले प्रश्न हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर इस वीडियो का फर्स्ट है, जांच उपागम विधि के दो लाभ बताइए। जांच उपागम विधि के दो लाभ बताइए। आंसर देखें। पहला लाभ है, अधिगम चुनौतीपूर्ण एवं आनंददायी होता है। जो अधिगम है वो चुनौतीपूर्ण और आनंददायी होता है, इसमें चुनौतियाँ होती हैं और आनंद भी मिलता है। दूसरा जो लाभ है, शिक्षार्थी स्वतंत्र रूप से खोजते हैं, उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हो जाता है। जो शिक्षार्थी हैं वो स्वतंत्र रूप से खोजते हैं तथा उनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, जांच उपागम विधि की दो सीमाएं बताइए। जांच उपागम विधि की दो सीमाएं बतानी है। देखिए, पहली सीमा है आंसर, आंसर में देखें, समय अधिक खर्च होता है। जो जांच उपागम विधि है इसमें समय अधिक खर्च होता है। जब छात्रों को पहली बार इस विधि से अवगत कराया जाता है वे सही प्रश्न नहीं पूछ पाते हैं। तो पहली बार जब जांच उपागम विधि से छात्रों को अवगत कराया जाता है, इसके बारे में बताया जाता है, तो वे सही प्रश्न नहीं पूछ पाते हैं। अगली जो सीमा है ये देखिए, सभी इकाइयाँ एक विधि द्वारा नहीं पढ़ाई जा सकती हैं। यह केवल उन्हीं परिस्थितियों में प्रयोग हो सकता है जहां कारण प्रभाव संबंध स्थापित करने हों। तो बताया गया है कि सभी इकाइयां हैं जो एक ही विधि से नहीं पढ़ाई जा सकती हैं। यह केवल उन परिस्थितियों में लागू होता है जहां पर कारण प्रभाव संबंध स्थापित करना हो। कौन सा प्रभाव? कारण प्रभाव संबंध स्थापित करना हो। अगला क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम को परिभाषित कीजिए। पाठ्यक्रम क्या है इसे परिभाषित करना है। आंसर देखें, डॉल के अनुसार, तो डॉल के अनुसार क्या है? किसी विद्यालय के पाठ्यक्रम से तात्पर्य है औपचारिक व अनौपचारिक विषय वस्तु एवं प्रक्रिया जिसके द्वारा वे विद्यालय के अंदर ज्ञान व समझ प्राप्त करते हैं, कौशल विकसित करते हैं, नज़रिया बदलते हैं, कद्र करना व मूल्य सीखते हैं। तो ये रही आपकी पाठ्यक्रम की परिभाषा। एक बार फिर से देखें, डॉल के अनुसार किसी विद्यालय के पाठ्यक्रम से तात्पर्य है औपचारिक व अनौपचारिक विषय वस्तु एवं प्रक्रिया जिसके द्वारा वे विद्यालय के अंदर ज्ञान व समझ प्राप्त करते हैं, कौशल विकसित करते हैं, नज़रिया बदलते हैं तथा कद्र करना व मूल्य सीखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पाठचर्या क्या है? पाठचर्या क्या है? आंसर देखिए, पाठचर्या एक विशिष्ट कोर्स की रूपरेखा है। इसमें पढ़ाए जाने वाले पाठ उन क्रम, अक्सर आवश्यक व सुझावित पठन सामग्री और अन्य सार्थक सूचना शामिल है। तो पाठ्यचर्या क्या है, एक बार फिर से देखा, पाठचर्या एक विशिष्ट कोर्स की रूपरेखा है। इसमें पढ़ाए जाने वाले पाठ, उसका उनका क्रम, अक्सर आवश्यक व सुझावित पठन सामग्री और अन्य सार्थक सूचना शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, अनुदेशन क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनुदेशन क्या है? आंसर देखिए, अनुदेशन आपके द्वारा विषय वस्तु की प्रस्तुति है। जो अनुदेशन है आपके द्वारा विषय वस्तु की प्रस्तुति है, जिसमें आप उद्देश्यों के एक समूह को अपने व्यक्तिगत व्यावसायिक कौशलों का प्रयोग करके सब शिक्षार्थियों के लिए सुलभ व प्राप्य बनाते हैं। एक बार फिर से देखें, अनुदेशन आपके द्वारा विषय वस्तु की प्रस्तुति है, जिसमें आप उद्देश्यों के एक समूह को अपने व्यक्तित्व व्यावसायिक कौशलों का प्रयोग करके सब शिक्षार्थियों के लिए सुलभ व प्राप्य बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिगम संसाधनों से क्या तात्पर्य है? अधिगम संसाधनों से क्या तात्पर्य है या अधिगम संसाधनों से क्या आशय है? आंसर देखें, अधिगम संसाधनों को विभिन्न प्रारूपों में प्रदर्शित, सुलभ या संग्रहित सूचना के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। वे छपे, नहीं छपे, विद्युत या गैर विद्युत पदार्थ हो सकते हैं, जो अधिगम प्रतिफलों, विषय वस्तु व विशेष आवश्यकताओं को पूरा करते हैं।
तो अधिगम संसाधन एक बार फिर से देखें। अधिगम संसाधनों को विभिन्न प्रारूपों में प्रदर्शित, सुलभ या संग्रहित सूचना के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। वे छपे नहीं छपे विद्युत या गैर विद्युत पदार्थ हो सकते हैं जो अधिगम प्रतिफलों, विषय वस्तु या विशेष आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राथमिक स्तर पर सीखने के लिए प्रयोग की जाने वाली वैज्ञानिक अवधारणाएँ क्या हैं? प्राथमिक स्तर पर सीखने के लिए प्रयोग की जाने वाली वैज्ञानिक अवधारणाएँ क्या हैं? आंसर देखें तो निम्न वैज्ञानिक अवधारणाएँ हैं: संगठन, कारण एवं प्रभाव, व्यवस्था, मॉडल, स्केल, संरचना, कार्य, परिवर्तन, विभिन्नता और विविधता। ये सभी प्राथमिक स्तर पर सीखने के लिए प्रयोग की जाने वाली वैज्ञानिक अवधारणाएँ हैं। अगला क्वेश्चन है, मापन को परिभाषित कीजिए या मापन क्या है? इसका आंसर देखें। स्टीवेंस 1951 के अनुसार, जो एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं स्टीवेंस, इनके अनुसार मापन क्या है समझते हैं। यह मापन घटनाओं को प्रभावित करने की प्रक्रिया है। यह मापन घटनाओं को प्रभावित करने की प्रक्रिया है। विस्तृत अर्थ में मापन वस्तुओं या घटनाओं के नियमों के अनुसार संख्या प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, आकलन क्या है? आंसर देखें। आकलन कुछ विशेषताओं, प्रक्रियाओं, कार्यक्रमों को गुणात्मक शब्दों में वर्णित करने की प्रक्रिया है। इसे शिक्षण व्यवस्था के उद्देश्यों के संदर्भ में किया जाता है। आकलन क्या है फिर से समझिए। आकलन कुछ विशेषताओं, प्रक्रियाओं, कार्यक्रमों को गुणात्मक शब्दों में वर्णित करने की प्रक्रिया है। इसे शिक्षण व्यवस्था के उद्देश्यों के संदर्भ में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन को परिभाषित कीजिए। आंसर देखें। स्टफ लवीम स्टफ लवीम तथा अन्य के अनुसार मूल्यांकन निर्णय विकल्पों पर फैसला लेने के लिए उपयोगी सूचना की रूपरेखा बनाने की, उसे प्राप्त व प्रदान करने की प्रक्रिया है। तो मूल्यांकन क्या है? मूल्यांकन निर्णय विकल्पों पर फैसला लेने के लिए उपयोगी सूचना की रूपरेखा बनाने की, उसे प्राप्त व प्रदान करने की प्रक्रिया है।
अगला क्वेश्चन है, आंतरिक मूल्यांकन किसे कहते हैं? आंतरिक मूल्यांकन किसे कहते हैं? आंसर देखें, आंतरिक मूल्यांकन शिक्षक द्वारा किया गया मूल्यांकन कहलाता है जिसने उस छात्र को पढ़ाया है। एक छात्र के व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं का मूल्यांकन वही कर सकता है जो उसके निरंतर संपर्क में रह रहा हो। आंतरिक मूल्यांकन को फिर से समझिए। आंतरिक मूल्यांकन शिक्षक द्वारा किया गया मूल्यांकन कहलाता है जिसने उस छात्र को पढ़ाया हो। एक छात्र के व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं का मूल्यांकन वही कर सकता है जो उसके निरंतर संपर्क में रहा हो। अगला क्वेश्चन है, छात्र के बौद्धात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन कैसे किया जा सकता है? जो छात्र है उसके बौद्धात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन कैसे किया जा सकता है? आंसर देखें, यह मुख्यतः पाठ्यक्रम संबंधित क्रियाकलापों पर केंद्रित होता है जिसे पेपर पेंसिल टेस्ट तथा मौखिक प्रश्नों द्वारा मूल्यांकित किया जा सकता है। एक बार फिर से देखें, बौद्धात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन कैसे किया जा सकता है? आंसर है, मुख-, यह मुख्यतः पाठ्यक्रम संबंधित क्रियाकलापों पर केंद्रित होता है जिसे पेपर पेंसिल टेस्ट तथा मौखिक प्रश्नों द्वारा मूल्यांकित किया जाता है, किया जा सकता है। यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे, यदि आपको ब्रिज कोर्स के पेपर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप WhatsApp number eight seven nine one one eight four five one four पर संपर्क करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।